Hello friends, welcome to my channel. आज हम shahi paneer बनाएँगे। shahi paneer आप इजीली घर में बना सकते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, रेड कलर का सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे वीडियो का लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कीजिए। ये फ्री है। shahi paneer आप इजीली घर में बना सकते हैं। shahi paneer बनाने के लिए हम यहाँ पे लिए हैं 300 ग्राम paneer. इसको हम क्यूब साइज में काट दिए हैं। मसाले में हम लिए हैं 1 tablespoon garam masala powder, 1 tablespoon Kashmiri red chilli powder, 1 tablespoon shahi paneer masala, 1 inch अदरक और 5-6 लहसुन को पीस के इसका पेस्ट बना लिए हैं। नमक स्वाद के हिसाब से और कुछ खड़ा मसाला। खड़ा मसाला में हम लिए हैं जीरा, 2 छोटी इलायची, दालचीनी, पीपर को थोड़ा सा क्रश कर लिए हैं, 5-6 पीपर लिए हैं, लौंग लिए हैं 3-4, 2 साबुत लाल मिर्च और 2 तेज़पत्ता, हाफ कप मिल्क लिए हैं, दूध लिए हैं half cup, fresh cream. Fresh cream को आप घर में भी बना सकते हैं, मलाई को पीस के। हम यहाँ पे अमूल फ्रेश cream लिए हैं। 3 मीडियम साइज ओनियन और 15 काजू को पीस के इसका पेस्ट बना लिए हैं। 3 टेबलस्पून देसी घी लिए हैं। 2 मीडियम साइज टमाटर को पीस के इसका प्यूरी बना लिए हैं। कर्ड लिए हैं 2 टेबलस्पून। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करते हैं। अभी कढ़ाई में हम डाल देंगे घी। ये shahi paneer है, इसलिए हम इसको देसी घी में बनाए हैं, तो इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। अभी हम इसमें डाल देंगे खड़ा मसाला, 2 साबुत लाल मिर्च। इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। मसाला को अच्छे से भुनने दीजिए। अभी इसमें डाल देंगे ओनियन और काजू का पेस्ट। इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। ओनियन हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया है। अभी हम इसमें डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। जब मसाला अच्छे से हो जाएगा, इसके ऊपर ऑयल छोड़ने लगेगा, तब हम इसमें डाल देंगे टमाटर प्यूरी। देखिए मसाला अच्छे से हो गया है, इसके ऊपर ऑयल छोड़ने लगा है। अभी हम इसमें डाल देंगे टमाटर प्यूरी।
चाहे तो मार्केट में जो टमाटर प्यूरी मिलता है इसको भी यूज कर सकते हैं, नहीं तो घर में ऐसे ही बना सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। ये थोड़ा सा होने के बाद हम इसमें डाल देंगे Kashmiri red chilli powder, garam masala powder, shahi paneer masala. देखिए अभी हम इसमें डाल देंगे Kashmiri red chilli powder, garam masala, shahi paneer masala. इसको डाल के हम अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। देखिए मसाला अच्छे से हो गया है, इसके ऊपर ऑयल छोड़ने लगा है। अभी हम इसमें डाल देंगे टू टेबलस्पून कर्ड, दही। इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। फ्रेश क्रीम डाल देंगे। फ्रेश क्रीम डाल के अच्छे से मिक्स कर दीजिए इसको। अभी हम इसमें paneer डाल देंगे, नमक डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिए। अभी इसको हम थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे। देखिए कितने अच्छे से इसके ऊपर ऑयल छोड़ने लगा है। अभी इसको अच्छे से थोड़ा मिक्स कर दीजिए। अभी हम इसमें डाल देंगे मिल्क, दूध डाल देंगे और इसको अच्छे से मिला लीजिए। बीच बीच में ऐसे ही चम्मच चलाते रहना होगा। अभी इसको थोड़ी देर के लिए कवर कर देंगे। देखिए कितने अच्छे से ये हो गया है। अभी हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल देंगे। देखिए अभी हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल दिए हैं। आप एक बार इसको घर में बनाइए। अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे, मेरे वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.